Hello friends, welcome to Star Plus classes. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो हमारा जो सस्ती मैथमेटिक्स सॉल्व पेपर 11500 की ये बुक थी, इसमें हमने प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चनों को जो सीरीज चला रहे थे, टाइप नौ के क्वेश्चन नंबर एक से क्वेश्चन नंबर तीस तक ऑलरेडी हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कशन किए थे। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर इकतीस से क्वेश्चन नंबर अड़तीस तक डिस्कशन करने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक। आइए क्लास को शुरू करते हैं क्वेश्चन के माध्यम से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस कह रहा है, एक वस्तु को चार परसेंट लाभ पर पैंसठ सौ रुपये में बेचा जाता है। एक दूसरी वस्तु जिसका क्रय मूल्य सैंतीस सौ पचास रुपये है को चार परसेंट की हानि पर बेचा जाता है। इस लेन देन में समग्र लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगा? अब देखिए, दो वस्तुएँ हैं, एक को बेचा गया है पैंसठ सौ रुपये में, कितने में? पैंसठ सौ में बेचा गया, तो क्या हुआ, इसको चार परसेंट का लाभ हुआ। तो देखिए, अब सी एस पी से हमें सी पी निकालना है, यानी कि विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य निकालना है। तो कैसे निकालेंगे? मान लेंगे कि सौ रुपये का सामान रहा हो और बिका कितने का है, एक सौ चार रुपये का। अब यहाँ से काट लीजिए, आपका क्रय मूल्य मिल जाएगा। इसको चार से काटिए तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ और दो बचेगा, हो जाएगा चार छः चौबीस। ठीक, इसको भी चार से काटिए, चार एक कम चार, इसमें जुड़ेगा हो जाएगा दो बचेगा, इसमें जुड़ेगा हो जाएगा पच्चीस, चार छः चौबीस। ठीक, एक बचेगा दस हो जाएगा, चार दूनी आठ और दो बचेगा और चार पंचे बीस हो जाएगा। अब छब्बीस को हम भाग करेंगे, सोलह सौ सोलह सौ पच्चीस जो यहाँ पे आया है, इसको हम भाग कर देंगे छब्बीस से, तो देखिए कितना आएगा। इसको काटेंगे तो ये जाएगा लगभग बासठ, बासठ दशमलव पाँच जाएगा। कितना जाएगा? भाग करके आप चेक कर लीजिएगा, बासठ दशमलव पाँच जाएगा। तो बासठ दशमलव पाँच को अगर हम सौ से गुणा कराएंगे तो कितना हो जाएगा, बासठ सौ पचास। तो यहाँ पे क्रय मूल्य हमारा क्या निकल गया, बासठ सौ पचास। और एक दूसरी वस्तु है जो कि जिसका क्रय मूल्य यानी कि सीपी दिया है सैंतीस सौ पचास, इसका क्रय मूल्य कितना है, सैंतीस सौ पचास रुपया क्रय मूल्य है। ठीक, अब इसको क्या हुआ, इसको बेचा गया तो चार परसेंट की इससे क्या हो गई, हानि हो गई। अब देखिए, क्रय मूल्य से हमें विक्रय मूल्य निकालना है। विक्रय मूल्य कैसे निकलेगा, जब क्या करेंगे, मान लेंगे कि सौ रुपये का सामान रहा हो और कितने में बिक गया हो, छियानवे में। ठीक, तो यहाँ से आप काट लीजिए, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, पाँच दूनी दस हो जाएगा, इसको पाँच से काटिए, सात पचे पैंतीस, दो बचेगा और पचास हम पच्चीस हो जाएगा। ठीक, दो से इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ और दो दूनी ओ आठ दूनी सोलह, यानी कि पचहत्तर और गुणे में अड़तालीस। इसको आप गुणा करेंगे करेंगे तो कितना आएगा, कर लीजिए, आठ पंचे चालीस के जीरो हासिल आएगा चार, आठ सत्ते छप्पन यहाँ पे लिख दीजिए और यहाँ पे हो जाएगा पाँच चौका बीस, इसको आप जोड़ेंगे तो छः चार दस हासिल आएगा एक, पाँच दो दस, पाँच दो पाँच दो सात और एक आठ, अस्सी हो जाएगा, अस्सी के जीरो हासिल आएगा आठ, सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस और आठ कितना होगा, अट्ठाईस और आठ छत्तीस होगा। तो यहाँ से इसका एस पी कितना निकल गया, एस पी निकल गया छत्तीस सौ रुपया।
अब हमसे पूछा है समग्र लाभ या हानि, तो आप क्या करेंगे, दोनों का क्रय मूल्य जोड़ लीजिए और दोनों का विक्रय मूल्य जोड़ लीजिए, देखिए कितने का अंतर आ रहा है। तो दोनों का क्रय मूल्य अगर हम जोड़ें, एस पी देखें यहाँ पे दोनों का क्रय मूल्य, तो देखिए इसका सीपी कितना है, पहले वस्तु का सीपी कितना है, बासठ सौ पचास है, पहले का हो जाएगा बासठ सौ पचास सीपी और दूसरे का सीपी क्या है, सैंतीस सौ पचास, यहाँ पे आप सैंतीस सौ पचास लिखेंगे। और इधर देख लीजिए आप दोनों का एसपी लिख लीजिए, तो यहाँ पे दोनों का एसपी हो जाएगा, पहले का एसपी कितना है, पैंसठ सौ रुपया है, पहले का एसपी पैंसठ सौ है, दूसरे का एसपी कितना है, छत्तीस सौ है। आप दोनों को जोड़िए और देखिए कितने का अंतर आ रहा है। तो आप जब जोड़ेंगे इसको तो जीरो हो जाएगा, पाँच पाँच दस के जीरो हासिल आएगा एक, सात दो नौ और एक दस के जीरो हासिल आएगा एक, छः तीन नौ और एक दस, दस हज़ार दोनों का सीपी निकल गया। अब विक्रय मूल्य देखिए कितना हो जाएगा, जीरो जीरो छः पाँच ग्यारह हासिल आएगा एक, छः तीन नौ और एक दस। देखिए दस हज़ार रुपये के सामान को दस हज़ार सौ रुपये में बेचा गया, यानी कि सौ रुपये का फ़ायदा हो गया हमें, सौ का फ़ायदा हुआ किस पे हुआ, दस हज़ार पे, दस हज़ार पे हुआ ना। और परसेंटेज निकालना है, सौ से गुणा करा के आप परसेंटेज का साइन लगाते हैं, डबल जीरो से डबल जीरो इसको काट दीजिए, डबल जीरो से डबल जीरो इसको, यानी एक परसेंट का हमें क्या हुआ, लाभ हुआ। तो ऑप्शन नंबर चार हमारा सही हो जाएगा। आइए दोस्तों इसको इरेज करते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए, कह रहा है दो वस्तुओं का क्रय मूल्य समान है, उनमें से एक वस्तु को पंद्रह परसेंट के लाभ पर एवं दूसरी को बारह परसेंट के लाभ पर बेचा जाता है, बेचा गया है। यदि विक्रय मूल्यों का अंतर अट्ठारह रुपये है तो प्रत्येक वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। अब देखिए दोनों वस्तु का क्रय मूल्य क्या है, समान है, मतलब जितने रुपए की ये खरीदा गया होगा उतने रुपए का ये भी खरीदा गया होगा। दो वस्तु है, ठीक, ये मान लें पहली वस्तु है और ये दूसरी वस्तु है, ठीक, ये दूसरी वस्तु है, और जितने रुपए की ये खरीदा गया होगा उतने रुपए की ये भी खरीदा गया। तो एक को पंद्रह परसेंट के लाभ पर खरीदा गया, यानी कि ये एक सौ पंद्रह रुपये का बिका रहा होगा, सौ रुपये का सामान किस पे बिका होगा, एक सौ पंद्रह पे, तभी तो पंद्रह परसेंट का लाभ हुआ। और इन दोनों का अंतर हम देखते हैं अंतर कितना होगा, तो ये दूसरी कितनी लाभ पे बेचा गया है, तो बारह, तो इसको लिख दीजिए एक सौ बारह और बटे में सौ, सौ रुपये के सामान बारह परसेंट के लाभ यानी एक सौ बारह में बिका होगा। और इस तरह अंतर कितना है, अट्ठारह रुपये का अंतर है। अब घटा लीजिए, देखिए डिनोमिनेटर हमारा हर क्या है, समान है, तो एक बार हम लिख देंगे, ठीक, सौ एक बार लिखेंगे। अब एक सौ पंद्रह में से एक सौ बारह जाएगा तो कितना बचेगा, तीन बचेगा, बराबर क्या हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा, ठीक। अब तीन को इधर रोकिए और सौ को उधर भेजिए तो ये हो जाएगा अट्ठारह सौ हो जाएगा, अट्ठारह सौ। हमसे प्रत्येक का पूछा है, मतलब प्रति एक का, और यहाँ पे दिया है तीन का, तो एक का निकाल लीजिए, तीन बराबर इतना है तो छः बराबर, एक बराबर कितना हो, छः त्रिक अट्ठारह, यानी प्रत्येक वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, तो ये छः सौ रुपये है। ऑप्शन नंबर चार यहाँ पे सही हो जाएगा। आइए दोस्तों इसको रेज करते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, ये कह रहा है एक व्यक्ति पाँच मेज और नौ कुर्सियाँ चौवन पंद्रह हज़ार चार सौ रुपये में खरीदा। वह मेज़ों को दस परसेंट के लाभ पर बेचता है एवं कुर्सियों को दस परसेंट के लाभ पर बेचता है। यदि सभी मेज़ों और कुर्सियों को उस बेचने पर उसका कुल लाभ दो हज़ार अस्सी रुपये है होता है तो तीन कुर्सियों का क्रय मूल्य क्या होगा? अब देखिए, कह रहा है पाँच मेज, पाँच जो मेज है और प्लस नौ चेयर, कितना? नौ चेयर, नौ कुर्सी, ये कुल बेचा खरीदा कितने रुपए में है? तो पंद्रह हज़ार चार सौ रुपये में खरीदा है, ठीक, पंद्रह हज़ार चार सौ। अब क्या करिए, इसको आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लीजिए, समीकरण फर्स्ट। अब कह रहा है कि जो पंद्रह पाँच मेज है, पाँच मेज है ये, इसको दस परसेंट के लाभ पर बेचा गया, कितना? दस परसेंट के लाभ पर। और जो कुर्सी है, कितना कुर्सी है? नौ कुर्सी है, नौ कुर्सी, नौ चेयर को क्या किया गया है? बीस परसेंट के लाभ पर बेचा गया है। और इस तरह कुल मिला के इसको कितना लाभ हुआ है? तो दो हज़ार अस्सी रुपये का लाभ हुआ है, ठीक। अब देखिए यहाँ से ये पाँच कुर्सी मेज हो जाएगा और गुणे में ये दस यहाँ पे लिख देंगे और परसेंटेज हटाएंगे तो नीचे सौ आ जाएगा, ठीक। प्लस लगाइए, ये नौ चेयर यहाँ पे है, नौ चेयर आप लिखिए और गुणे लगाइए, बीस यहाँ पे लिखेंगे और परसेंटेज हटाएंगे तो सौ लिखना पड़ेगा और इक्वल में कितना है? दो हज़ार अस्सी रुपया है, ठीक। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो एक कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा? पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस, क्या बचा ऊपर? एक यम, एक यम बटे दो, ठीक। और प्लस में यहाँ पे काटिए इसको, बीस से कम बीस, बीस पच्चीस सौ, यहाँ पे एक आया, यहाँ पे पाँच, तो नौ सी बटे क्या हो जाएगा? पाँच हो जाएगा और बराबर दो हज़ार अस्सी। अब देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, पाँच एक कम पाँच यम और प्लस नौ दूनी अट्ठारह सी और बचे पाँच दूनी दस, इक्वल में कितना? दो हज़ार अस्सी, ठीक, दो हज़ार अस्सी। और फिर क्या करिए, यहाँ पे क्या करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करा दीजिए, तो ये हो जाएगा पाँच यम प्लस अट्ठारह सी इक्वल में क्या हो जाएगा, ये दस जाके उधर गुणा हो जाएगा तो ये हो जाएगा बीस हज़ार आठ सौ, कितना हो जाएगा? बीस हज़ार आठ सौ। तो देखिए इसको आप क्या करिए, समीकरण नंबर दो मान लीजिए, समीकरण दो देख लीजिए। अब क्या करिए, यहाँ पे समीकरण फर्स्ट और समीकरण दो को कंपेयर कर लीजिए। अब देखिए पाँच एम यहाँ पे भी है, पाँच एम यहाँ पे भी है, तो एम से एम कैंसिल हो जाएगा। अब इसको हम थोड़ा क्वेश्चन को गायब करेंगे और फिर देखेंगे यहाँ पे स्पेस जगह की कमी हो गई, तो यहाँ पे हो जाएगा देखिए अब हम देखेंगे समीकरण एक व दो से, समीकरण समीकरण एक व दो से, ठीक। तो देखिए समीकरण एक क्या है, पाँच सी, पाँच सी प्लस नौ सी और बराबर क्या है, पंद्रह हज़ार चार सौ। दूसरा हमारा क्या है, समीकरण नंबर दो, पाँच सी और प्लस अट्ठारह सी और बराबर में क्या है, बीस हज़ार आठ सौ, बीस हज़ार आठ सौ। अब क्या करिए, इन दोनों को माइनस कर दीजिए, ठीक। तो यहाँ पे जब माइनस करेंगे तो साइन बदल जाएगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा। अब पाँच सी से पाँच सी कैंसिल हो जाएगा, माइनस अट्ठारह सी में से प्लस का नौ सी जाएगा तो क्या बचेगा, माइनस का नौ सी बचेगा, ठीक। अब माइनस का बीस हज़ार आठ सौ में से पंद्रह हज़ार चार सौ जाएगा तो कितना बचेगा, घटा लीजिए, जीरो में से जीरो जाएगा जीरो, जीरो में से जीरो जाएगा जीरो, आठ में से चार जाएगा तो चार बचेगा, ठीक। दस में से पाँच जाएगा तो पाँच बचेगा, और यहाँ पे माइनस है माइनस लगा दीजिए, ठीक। अब देखिएगा यहाँ पे ये माइनस, यहाँ पे भी माइनस है, यहाँ पे भी माइनस, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे सी बराबर देखेंगे कितना हो जाएगा, यहाँ पे दिया है चौवन सौ, चौवन सौ बट्टे में क्या आ जाएगा, ये नौ आके यहाँ पे भाग कर जाएगा तो नौ छक चौवन, तो सी बराबर क्या आएगा, सी बराबर आएगा चौवन सौ आएगा, चौ सॉरी नौ छक चौवन, छः सौ आएगा, कितना आएगा छः सौ। सी बराबर आएगा आपका छः सौ आएगा, सी बराबर कितना आएगा छः सौ। अब देखिए एक, एक कुर्सी का क्रय मूल्य आ गया छः सौ, लेकिन हमसे तीन कुर्सियों का पूछा है तो तीन से आप गुणा करा दीजिए, तीन कुर्सी का कितना हो जाएगा, तीन से गुणा कराएंगे तो छः त्रिक अट्ठारह सौ। तो ये ऑप्शन नंबर हमारा क्या सही हो जाएगा, अब देखते हैं कौन सा सही होगा। यहाँ पे देखेंगे तो ये ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा। ये ऑप्शन नंबर चार में दिया कितना, अट्ठारह सौ रुपया। तो हमारा तीन कुर्सियों का क्रय मूल्य क्या आया, अट्ठारह सौ। ये ऑप्शन नंबर हमारा चार सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों इसको इरेज करते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखेंगे तो यहाँ पे दिया है, क्वेश्चन नंबर चौंतीस कह रहा है, एक आदमी आठ सौ रुपये में मूल्य में ए और बी दो घड़ियाँ खरीदता है, वह दोनों घड़ियों को समान विक्रय मूल्य पर बेचता है, उसे ए पर अट्ठारह परसेंट का लाभ होता है और बी पर बाईस परसेंट की हानि होती है। दोनों घड़ियों का अलग अलग क्रय मूल्य ज्ञात करें। अब देखिए आठ सौ रुपया टोटल इनके पास था, अब इन्होंने दो घड़ी खरीदे, इसमें ए और बी नाम की दो घड़ी खरीदा, ठीक। बी हम मान ले ए का क्रय मूल्य कितना हो, एक्स हो, तो बी का कितना होगा, आठ सौ माइनस एक्स होगा। अब आठ सौ जो भी होगा इस इतना, उसमें से आठ सौ तो घटाया जाएगा बी के लिए। अब कह रहा है कि ए को दस अट्ठारह परसेंट के लाभ पर बेचा गया, तो यानी ए क्या है, एक्स है, एक्स को कितना एक सौ अट्ठारह पे बेचा गया, एक सौ अट्ठारह बटे सौ परसेंटेज हटाएंगे तो आप जानते ही हैं इतने बेचा जाएगा। और कह रहा है दोनों का विक्रय मूल्य समान है। अब विक्रय मूल्य समान होने का क्या मतलब है कि जितने रुपए इसका बेचा गया, जितने रुपए में, उतने रुपए में इसका भी बेच, इसको भी बेचा गया होगा, इसको भी उतने रुपए में बेचा गया होगा, तो यानी कि इनके दोनों विक्रय मूल्य क्या है, समान है। अब देखिए इसको जब घड़ी बी को बेचे तो बाईस परसेंट की हानि हुई, घड़ी बी की क्रय मूल्य क्या है, तो यह है अट्ठारह हज़ार, सॉरी अट्ठारह सौ माइनस एक्स है। अब इसको भी जब बेचे तो क्या हुआ, इसको बाईस परसेंट की हानि हो गई, तो सौ में से बाईस जाएगा तो कितना बचेगा, अठहत्तर, यानी कि अठहत्तर परसेंट में बिका, तो परसेंटेज हटाएंगे तो सौ नीचे हमें लिखना पड़ेगा। अब इसी को सॉल्व कर लीजिए, देखेंगे यहाँ पे देखिए सौ यहाँ पे भी लिखा है, सौ यहाँ पे, तो सौ से सौ कैंसिल हो जाएगा, बराबर के साइन में जब लिखा है दोनों इक्वल तो इसको कट जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा एक सौ अट्ठारह एक्स, एक सौ अट्ठारह एक्स हो जाएगा, और इधर क्या हो जाएगा, ये अठहत्तर जाके गुणा हो जाएगा, तो ये अट्ठारह सौ और गुणे क्या हो जाएगा अठहत्तर, ठीक, और माइनस में अठहत्तर एक्स हो जाएगा, ठीक। अब जब देखेंगे यहाँ पे देखिए अठहत्तर एक्स यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे एक सौ अट्ठारह, तो इसको इधर ले आइए, तो ये हो जाएगा एक सौ अट्ठारह एक्स, और ये हो जाएगा इधर माइनस में है तो इधर आ जाएगा प्लस में हो जाएगा अठहत्तर एक्स हो जाएगा, और इधर इसको आप गुणा करा लीजिए, डबल जीरो है तो, तो डबल जीरो तो रहेगा ही रहेगा, और फिर अठहत्तर से गुणा कराएंगे, अच्छा यहाँ पे अट्ठारह सौ हम लिख दिए हैं गलती से, यहाँ पे आठ सौ होगा, ठीक, यहाँ पे क्या होगा आठ सौ, क्योंकि आठ सौ माइनस एक्स है ना, तो यहाँ पे गलती से अट्ठारह सौ लिख गया तो इसको इरेज हो गए करेंगे यहाँ पे।
चलिए देखिए आठ सौ माइनस एक्स था ना, अब देखिए ये आठ सौ हो जाएगा, डबल जीरो हो जाएगा। अब आठ से गुणा करा, ये आठ अठाईस चौंसठ के चार हासिल आएगा छः, और आठ सौ छप्पन, छप्पन और छः कितना होगा, छप्पन छः बासठ, ठीक। अब यहाँ पे हो जाएगा, ये जुड़ेगा तो आठ उन्नीस सोलह के छः हासिल आएगा एक, सात एक आठ और एक नौ हो जाएगा, और एक ये एक सौ छियानबे एक्स बराबर क्या हो जाएगा, बासठ बासठ चार सौ, ठीक। अब इसको काटिए, किससे कटेगा, ये चार से कटेगा, चार से काटेंगे तो कितना हो जाएगा, चार चौक सोलह, हासिल आएगा कितना, सोलह तीन बजेगा छत्तीस, चार नौ छत्तीस, यहाँ पे उनचास हो जाएगा, कितना उनचास एक्स हो जाएगा। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा चार से काटेंगे तो चार एक कम चार और दो बचेगा जुड़ेगा तो बाईस हो जाएगा, चार पंचे बीस, ठीक, और फिर दो बजेगा चार छंग चौबीस, और यहाँ पे डबल जीरो छप्पन सौ। अब फिर किससे कटेगा, इसको आप काटिए उनचास एक सौ छप्पन भागे कितने, एक सौ छप्पन छप्पन पंद्रह हज़ार छः सौ को आप भाग करेंगे उनचास से तो कितनी बार में जाएगा लगभग, ये भाग करेंगे तो कर लीजिए, यहाँ पे करके चेक कर लेते हैं एक बार। उनचास भागे पंद्रह हज़ार छः सौ, ठीक। अब इसको भाग करेंगे तो देखिए ये पहले जाएगा हमारा तीन बार में, कितने बार में, तीन बार में, तो नौ त्रिक सत्ताईस के साथ हासिल आएगा दो, चार तीन बारह, बारह और दो चौदह, ठीक। इसमें से माइनस करिए, ये जाएगा तो छः में से सोलह में से सात जाएगा तो नौ बचेगा, और ये चार में से चार जीरो हो जाएगा, ये सब जीरो हो जाएगा, फिर यहाँ पे हो जाएगा नब्बे, ठीक। तो ये दो बार में जाएगा तो नब्बे से ज़्यादा हो जाएगा, एक बार में लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा तुम्हारा उनचास, और इसमें से माइनस करेंगे दस में से नौ जाएगा एक बचेगा, और यहाँ चार चार में से सॉरी आठ आठ में से चार जाएगा चार बचेगा, इकतालीस और एक जीरो बढ़ाए तो चार सौ दस हो गया। फिर ये कितने बार में जाएगा, चार अट्ठ बत्तीस, आठ बार में जाएगा, ठीक। तो इसको करेंगे तो ये हो जाएगा आठ नौ बहत्तर के दो हासिल आएगा सात, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस और सात कितना होगा, बत्तीस सात उनतालीस, ठीक, इस इतना हो जाएगा। फिर दस में से दो जाएगा तो आठ बचेगा, और ये दस में से नौ जाएगा तो एक बचेगा, ठीक। ये अट्ठारह है और दशमलव उठाएंगे तो एक सौ अस्सी हो जाएगा। अब ये जाएगा तीन बार में, कितने बार में, तीन बार में। तो आप आगे भाग कर लीजिए तो ये आएगा तीन सौ अट्ठारह दशमलव तीन यहाँ पे, ठीक। तो इसको हम इरेज करेंगे थोड़ा भी, इसको इरेज करेंगे तीन सौ अट्ठारह, आप याद रखिएगा तीन सौ अट्ठारह दशमलव तीन। तो x का वैल्यू क्या आया, x का वैल्यू आया हमारा, x का वैल्यू आया है, x का वैल्यू आया है तीन सौ अट्ठारह दशमलव तीन। तो देखिए तीन सौ अट्ठारह दशमलव तीन, इसमें तो ऑप्शन गायब है, देखते हैं अगले में क्वेश्चन में ऑप्शन है, इसमें भी नहीं है। तो ये होगा हमारा तीन सौ अट्ठारह दशमलव तीन, ये हो जाएगा x का वैल्यू, मतलब ये x का करें मूल्य हो जाएगा तीन सौ अट्ठारह दशमलव तीन। और b का हमें चेक करना है तो हम क्या करेंगे, आठ सौ में से माइनस कर लेंगे, आठ सौ माइनस तीन सौ अट्ठारह दशमलव तीन, ठीक। अब यहाँ पे एक जीरो बढ़ा लीजिए आप, ठीक। दस में से तीन जाएगा तो सात बचेगा और यहाँ पे नौ में से आठ जाएगा एक बचेगा, यहाँ पे दशमलव लगाइए एक बचेगा और यहाँ पे कितना नौ में से एक जाएगा तो आठ बचेगा और यहाँ पे सात में से तीन जाएगा तो चार, चार सौ इक्यासी दशमलव सात बी का आएगा और तीन सौ अट्ठारह दशमलव तीन ए का आएगा। आप एक बार ऑप्शन चेक कर लीजिएगा, ऑप्शन यहाँ पे कट गया थोड़ा। तो आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस कह रहा है एक दुकानदार तीन सौ रुपये में दो पुस्तकें खरीदता है। वह पहली पुस्तक पर बीस परसेंट के लाभ पर तथा दूसरी को दस परसेंट की हानि पर बेचता है। यदि पूरे लेन देन में ना लाभ या ना हानि होता है तो पहली पुस्तक का विक्रय मूल्य क्या होगा। अब देखिए तीन सौ वस्तु, तीन सौ रुपये में दो वस्तु खरीदा गया, ठीक। पहले को क्या किया गया, बीस परसेंट के लाभ पर बेचा गया और दूसरे को दस परसेंट की हानि पर बेचा गया, दस परसेंट की हानि पर। और पूरे लेन देन में ना तो लाभ हुआ और ना ही हानि, यानी कि जीरो, जीरो पर बेचा गया, ठीक। तो क्या करिए आप यहाँ से एलिगेशन लगा दीजिए। एलिगेशन में क्या होता है, बड़े में से छोटे को हमेशा माइनस करते हैं, ठीक। तो बीस में से जीरो जाएगा तो ये बीस ही बचेगा, बीस ही बचेगा। और यहाँ पे दस जीरो है, यहाँ पे देखिए जीरो है और जीरो में से अगर हम माइनस दस घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, दस हो जाएगा, ठीक। अब इनका रेशियो बनाएंगे तो जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, एक रेशियो दो आएगा। दो मिलके कितना है, तीन है, और इस तीन का वैल्यू कितना दिया है, तीन सौ, इन तीन का वैल्यू तीन सौ, तो ये कितने गुना है, सौ गुना है, ठीक। कितने गुना है, सौ, तो हर एक वैल्यू सौ गुना हो जाएगा, तो ये दो सौ हो जाएगा और ये सौ हो जाएगा। हमसे क्या पूछा है, तो पहली वस्तु, पहली पुस्तक का विक्रय मूल्य क्या होगा। पहली पुस्तक क्या, बीस परसेंट के लाभ पर, तो इसका विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य कितना दिया है, गलत हो गया, इस टाइप से नहीं लगाएंगे, दूसरी मेथड से लगाएंगे इसको। यहाँ पे इसको इरेज करेंगे। कह रहा है एक वस्तु को एक दुकानदार तीन सौ रुपये में दो पुस्तकें खरीदता है। पहली का हम मान लें, पहले वस्तु का क्रय मूल्य कितना मान लें, जो पहले वस्तु है उसका क्रय मूल्य हम एक्स मान लें, तो दूसरा हमारा क्या हो जाएगा, तीन सौ माइनस एक्स होगा, तीन सौ माइनस क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, ठीक। अब इस केस में क्या होगा, अगर कोई लाभ या हानि ना हो तो जितना का सीपी रहा हो उतने का ही बिक्री भी हो गया होगा, सीपी पे ही तो बिक्री होगा, तभी तो कोई लाभ या हानि ना होगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक्स जो पहली वस्तु है एक्स है, उस पर क्या हुआ, बीस परसेंट, बीस परसेंट के लाभ पर बेचा गया है, तो इसको कितने पे बेचा गया होगा, एक सौ बीस पर बेचा गया होगा, बटे सौ हो जाएगा, ठीक। और जब लाभ या हानि ना हो तो यानी कि बराबर में बिका। दूसरी क्या है विक्रय मूल्य, तो यह है तीन सौ माइनस एक्स है, तीन सौ माइनस एक्स है, ठीक। और इसको क्या किया गया, दस परसेंट की हानि पर यानी नब्बे पर बिका, ये नब्बे पर ही तो बिका, बटे सौ।
सॉरी सॉरी यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस में करेंगे इसको, बराबर काहे करेंगे, जब इसका करें मूल्य समान होता तो बराबर करते। यहाँ पे प्लस करेंगे और प्लस करेंगे तो यानी कि दूसरा वस्तु क्या है, तीन सौ माइनस एक्स है, ठीक। और इसको किस पे बेचा गया है, तो दस परसेंट के लाभ पर, यानी नब्बे पे और बटे सौ। अब यहाँ पे बराबर जो लगेगा यानी क्रय मूल्य ही हमारा क्या होगा, विक्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य क्या था, तीन सौ, तो तीन सौ पर ही विक्रय मूल्य यानी तीन सौ पर बिका भी होगा। अब इसको सॉल्व करेंगे। अब देखिए ये क्या हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा छः दूनी बारह और पाँच दूनी दस, यानी कि छः एक्स बटे पाँच यहाँ पे हो जाएगा। प्लस में जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा नौ त्रिक सत्ताईस, यहाँ पे हो जाएगा नौ त्रिक सत्ताईस और डबल जीरो माइनस नौ एक्स और बटे में, बटे में क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा और बराबर में तीन सौ। अब देखिए छः एक्स यहाँ पे छः एक्स बटे पाँच प्लस में छः एक्स है और ये माइनस नौ एक्स है, तो छः एक्स में से नौ एक्स जाएगा तो कितना बचेगा। आप क्या करिए, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो ये हो जाएगा साठ एक्स हो जाएगा और प्लस में ये हो जाएगा पाँच से गुणा कराएंगे तो कितना हो जाएगा, डबल जीरो तो रहेगा ही रहेगा, सात पच्चे पैंतीस के पाँच हासिल आएगा तीन और पाँच दूनी दस, दस और तीन तेरह, ठीक, और माइनस नौ पच्चे पैंतालीस एक्स, माइनस में माइनस में पैंतालीस एक्स, ठीक, और बटे में क्या हो जाएगा, यहाँ पे बटे में हो जाएगा तुम्हारा पैंतालीस एक्स बटे में हो जाएगा पाँच दो पचास बराबर तीन सौ, ठीक। अब देखिए साठ एक्स में से पैंतालीस एक्स जाएगा तो कितना बचेगा, तो ये बचेगा तुम्हारा पंद्रह एक्स, कितना बचेगा पंद्रह एक्स, ठीक, और प्लस में तेरह हज़ार पाँच सौ, तेरह हज़ार पाँच सौ और बराबर लगाइए, ये पचास उधर जाके गुणा होगा तो क्या हो जाएगा, दो जीरो इसका और एक जीरो इसका, यानी कि तीन जीरो तो पहले लिख देंगे, ठीक, तीन जीरो और ये हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह। अब देखिए पंद्रह एक्स बराबर इतना आया, तो पंद्रह एक्स बराबर इसको भी उधर भेज दीजिए, शिफ्ट कर दीजिए उस साइड, तो ये हो जाएगा पंद्रह हज़ार माइनस तेरह हज़ार पाँच सौ। अब घटा के चेक कर लीजिए कितना बचेगा, पंद्रह एक्स बराबर हो जाएगा, जीरो में से जीरो जाएगा जीरो हो जाएगा, जीरो में से जीरो जाएगा जीरो हो जाएगा, और ये दस में से पाँच जाएगा तो पाँच बचेगा, और यहाँ पे चार बचा, चार में से तीन जाएगा एक बचेगा, एक में से एक जाएगा जीरो। अब पंद्रह एक्स बराबर पंद्रह सौ, तो एक्स बराबर क्या होगा, यहाँ से पंद्रह से ये पंद्रह कैंसिल हो जाएगा, एक्स बराबर सौ आएगा। हमसे क्या पूछा है, तो पहली वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा, पहली वस्तु का विक्रय मूल्य पहली वस्तु का क्रय मूल्य अब देख लीजिए, पहली वस्तु का क्रय मूल्य सौ हुआ, अब इसको दस परसेंट के बीस परसेंट के लाभ पर बेचा गया है ना, तो एक सौ बीस हो जाएगा बीस परसेंट के लाभ पे। यहाँ पे आप बीस परसेंट जैसे निकालेंगे इसका एक सौ बीस परसेंट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सौ लिखेंगे तो सौ से सौ कैंसिल, यानी कि एक सौ बीस ही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। कह रहा शशि पाँच हज़ार की दर से दो वस्तुएँ बेचती है, पूरे लेन देन में ना तो हानि ना और ना ही लाभ होता है। यदि एक वस्तु को सोलह सही दो बटे तीन परसेंट की हानि पर बेची गई है तो दूसरी वस्तु को कितने लाभ पर बेचा बेची गई है। अब देखिए दो वस्तुएँ हैं, ये वस्तु हम मान लें पहली और ये वस्तु मान लें सेकंड, ठीक। अब वस्तु ये पहली वस्तु को कितना पे बेचा गया है, वस्तुएँ पर बेचता है पाँच हज़ार पे इसको बेचा गया है और पाँच हज़ार पे इस पे भी बेचा गया है, ठीक। अब यहाँ पे एक वस्तु ये कहा गया है पूरे लेन देन में ना तो हानि हुआ है और ना ही लाभ हुआ है, यानी कि जितना हमारा एसपी हुआ रहा होगा उतना ही क्रय मूल्य रहा होगा, जितना क्रय मूल्य उतना एसपी, या उतना उस, जितना एसपी उतना क्रय मूल्य, ठीक। तो देखिए अब जोड़ लीजिए कि टोटल हमारा क्रय मूल्य हुआ कितना, तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो, पाँच पाँच दस, यानी दस हज़ार तो हमारा बिक्री हुआ और दस ही हज़ार क्या होगा, क्रय मूल्य भी होगा। सीपी कितना होगा टोटल, दस ही हज़ार होगा, तो यहाँ पे दस हज़ार लिख दीजिए, ठीक, दस हज़ार, ये क्या हो जाएगा हमारा सीपी हो जाएगा। अब देखिए कह रहा है पहली वस्तु को सोलह सही दो बटे तीन परसेंट की हानि पर बेचा गया है। अब इसका मतलब क्या है, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का, ठीक। अब इसको देखिए जब करेंगे गुणा तो सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस और दो पचास, पचास बट पचास बटे तीन परसेंट, परसेंटेज हटाएंगे तो क्या हो जाएगा पचास और बटे में तीन गुणे में क्या हो जाएगा एक बटे सौ हो जाएगा। इसको पचास से कम पचास, पचास दुना पचास दुना दो सौ, सॉरी पचास दुना सौ और तीन से गुणा होगा तो क्या हो जाएगा एक बटे छः हो जाएगा। अब ये क्या होता है, छः हमारा सीपी होता है, एक या ये क्या होता है हानि हो गया, लॉस हुआ तो लॉस या प्रॉफिट हो तो प्रॉफिट। तो छः का वैल्यू यहाँ पे दिया है, छः का वैल्यू कितना दिया है, सॉरी छः छः तो हमारा क्रय मूल्य है और एक का घाटा हुआ तो बिका कितना होगा पाँच का, और पाँच बराबर क्वेश्चन कितना दिया है पाँच हज़ार, तो एक बराबर क्या होगा, एक बराबर हो जाएगा एक हज़ार, एक हज़ार होगा ना यहाँ पे एक हज़ार, और छः का वैल्यू क्रय मूल्य देखेंगे तो हमारा यहाँ पे क्रय मूल्य पहली वस्तु का कितना हो गया छः हज़ार, कितना हो गया क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य हो गया हमारा छः हज़ार, ठीक छः हज़ार। अब बताइए देखिए यहाँ पे पहली दोनों का क्रय विक्रय मूल्य दस हज़ार है और दोनों का क्रय मूल्य भी दस हज़ार है। अब पहली वस्तु छः हज़ार का बिक गया है तो दूसरी वस्तु कितने के बिकेगा, तो दूसरी वस्तु दूसरी वस्तु का क्रय मूल्य कितना रहा होगा, चार हज़ार रुपया रहा होगा, ठीक, तभी तो दोनों मिला के दस हज़ार हुआ। अब देखिए पूछा हमने कि हमसे पूछा दूसरी वस्तु का कितने लाभ पर बेची गई, तो चार हज़ार रुपये के सामान को अगर पाँच हज़ार में बेच देंगे तो कितना का फ़ायदा होगा, एक हज़ार का। एक हज़ार और किस पे हुआ है, तो ये क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है, चार हज़ार है। और परसेंटेज निकालना है तो आप जानते हैं सौ से गुणा करा के परसेंटेज का साइन लगाते हैं। डबल जीरो से ये डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, चार एकम चार पच्चीस चौका सौ, यानी कि कितना पच्चीस परसेंट के लाभ पर दूसरी वस्तु को बेचा गया। ऑप्शन नंबर एक हमारा सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस। कह रहा रेशमा दो वस्तुएं ए तथा बी सत्रह सौ चौंतीस रुपये में खरीदती है, ए को सोलह परसेंट की हानि पर तथा बी को बीस परसेंट के लाभ पर बेच देती है। दोनों वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान है। यदि ए को <clears throat> ग्यारह हज़ार ग्यारह सौ सैंतालीस दशमलव पाँच रुपये पे बेचती है तो ए का लाभ प्रतिशत क्या होगा। अब दो वस्तुएं ए तथा बी को इतना रुपये में खरीदती है, उसी तरीके से इसको भी लगाना है। इसमें क्या है, विक्रय मूल्य इसका भी समान है, ठीक, सेम सवाल है उसी तरीके से। तो पहली वस्तु कितना है, पहली वस्तु को किस किस रुपए में खरीदा गया है, तो सत्रह सौ चौंतीस रुपये में इसको खरीदा गया है। ये क्या है हमारा सीपी है। और दूसरी वस्तु को, अच्छा दो वस्तुएं इतने, दो वस्तुएं ए तथा बी सत्रह सौ चौंतीस रुपये में खरीदी गई, दोनों वस्तुएं सत्रह सौ चौंतीस में खरीदी गई। इसमें एक वस्तु ए शामिल है और दूसरी वस्तु बी शामिल है, ठीक। हम ए को एक्स मान लें तो बी को कितना किसमें बिकेगा, सत्रह सौ चौंतीस और माइनस क्या हो जाएगा एक्स, ठीक। अब कह रहा है जो पहली वस्तु है, हाँ, ए को सोलह परसेंट की हानि पर, ए क्या है एक्स है, इसको सोलह परसेंट की हानि पर बेचा गया है। तो सौ में से सोलह जाएगा तो कितना बचेगा, सौ में से सोलह जाएगा तो चौरासी बचेगा, यानी कि चौरासी पे बिका है ये, चौरासी बटे सौ, ठीक। और कह रहा है कि यहाँ पे कह रहा है कि दोनों वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान है, यानी जितने रुपए में ये बिका है उतने रुपए में वो भी बिका है, तो दोनों को आपस में बराबर करना पड़ेगा। और दूसरी वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर बेचा गया, दूसरी वस्तु को यानी कि ये जो सत्रह सौ चौंतीस माइनस एक्स है इसको किस पे, तो बीस परसेंट के लाभ पर बेचा गया है, तो इसको किस पे बेचेंगे, एक सौ बीस बटे सौ पे, ठीक। अब सौ से तो सौ ये हमारा कैंसिल हो जाएगा। अब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा चौरासी एक्स हो जाएगा और इक्वल में ये हो जाएगा एक सत्रह सौ चौंतीस, सत्रह सौ चौंतीस गुणे में क्या हो जाएगा एक सौ बीस हो जाएगा और माइनस एक सौ बीस एक्स हो जाएगा, ठीक। अब क्या करेंगे, ये एक सौ बीस इधर माइनस में इधर लाएंगे तो प्लस में हो जाएगा, तो चौरासी एक्स प्लस एक सौ बीस एक्स, ठीक, एक सौ बीस एक्स, यहाँ पे एक सौ बीस नहीं दिख रहा है सही से, इसको सही बना दें, एक सौ बीस एक्स और ये गुणा हो जाएगा तो एक जीरो एक जीरो तो रहेगा ही, और फिर चार दूनी बारह से गुणा करेंगे, बारह चौक अड़तालीस के आठ हासिल आएगा चार, बारह ते छत्तीस, छत्तीस और चार कितना हो जाएगा चालीस हासिल आएगा चार, बारह सौ चौरासी, चौरासी और चार कितना होगा चौरासी चार अट्ठासी के आठ हासिल आएगा आठ, बारह एक कम बारह, बारह आठ बीस हो जाएगा, ठीक, बीस हज़ार दो लाख अस्सी हज़ार सॉरी बीस हज़ार अस्सी जो भी हो। यहाँ पे अब देखिए इकाई दोहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, दो लाख अस्सी हज़ार, ठीक अस्सी रुपया, दो लाख अस्सी हज़ार अस्सी रुपया।